हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. हम पढ़ रहे हैं ट्वेल्थ क्लास की Business Studies. हमारा चैप्टर कंटिन्यू चल रहा है Consumer Protection का। इस चैप्टर का हमारा ये वीडियो नंबर ट्वेल्व है। पहले की ग्यारह वीडियोस में हम काफी कुछ कवर कर चुके हैं, तो इसीलिए इस चैप्टर की अलग से एक प्लेलिस्ट बन चुकी है जिसका लिंक मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो कंज्यूमर एक्ट 1986 के अंडर में बहुत सारे प्रोविजंस हैं। तो अगर कोई consumer उन प्रोविजंस का बेनिफिट लेना चाहता है तो एक consumer को यह जान लेना बहुत जरूरी है consumer का मीनिंग क्या है, किस बिहाफ पर हम कंप्लेन कर सकते हैं, थ्री टायर जुडिशियल मशीनरी क्या है, कंप्लेन को खत्म करने का टाइम पीरियड क्या रहता है, कंप्लेन कौन कर सकता है, कंप्लेन किसके अगेंस्ट की जा सकती है, कंप्लेन करने की फीस क्या है, जब आप कंप्लेन कर देते हो तो उसका जब सोल्यूशन हो जाता है तो आपको क्या बेनिफिट मिलता है, मतलब relief, remedies available for consumers. तो पहले के ये सेवन टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं, तो इन टॉपिक्स का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। पहले हमने डिस्कस किया था Meaning of consumer, फिर हमने इसकी अलग से वीडियो बनाई है, एक वीडियो, दो वीडियो, फिर टॉपिक नंबर थ्री से लेके सेवन तक की एक थर्ड वीडियो। इन तीनों वीडियोस के लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। अब हमने टॉपिक डिस्कस करना है remedies या relief अवेलेबल फॉर कंज्यूमर्स। तो सबसे पहला जो हमारा relief consumer को मिलता है वो है रिमूवल of डिफेक्ट्स। अगर लैब के अंदर प्रयोगशाला में ये प्रूफ हो जाता है कि प्रोडक्ट में रियलिटी में ही डिफेक्ट है, तो ऑर्डर दिया जा सकता है कि उस प्रोडक्ट में डिफेक्ट को खत्म किया जाए, डिफेक्ट को दूर किया जाए। फॉर एग्जाम्पल, आपने एक मोबाइल लिया, नया मोबाइल लिया, पर मोबाइल की डिस्प्ले में प्रॉब्लम है, आपने केस फाइल किया, प्रूफ हो गया कि डिस्प्ले में रियलिटी में प्रॉब्लम है कंपनी की तरफ से, तो कोर्ट क्या करेगा, ऑर्डर दे सकता है कि डिफेक्ट को दूर करो। या हो सकता है कि कंपनी के पास डिस्प्ले के अंदर ये प्रॉब्लम खत्म करने का कोई सोल्यूशन हो ही ना, तो हो सकता है कि आपका प्रोडक्ट रिप्लेस कर दिया जाए, मोबाइल आपका मंगवा लिया जाए और दूसरा मोबाइल आपको नया भेज दिया जाए। तीसरा सोल्यूशन ये भी हो सकता है कि कंपनी के पास वो मोबाइल अब हो ही ना, स्टॉक में ही ना हो, तो कंपनी ना तो आपका डिफेक्ट दूर कर सकती है ना आपको प्रोडक्ट रिप्लेस कर सकती है, तो क्या होगा, पैसा आपका रिफंड भी मिल सकता है। तो ये हुए पहले तीन relief. चौथी बात, अवार्ड of कंपनसेशन। हो सकता है कि प्रोडक्ट को यूज करते हुए आपके बॉडी को नुकसान हुआ हो, कुछ और नुकसान हुआ हो, तो उस नुकसान की भरपाई की जाती है, मनी से कंपनसेट किया जाता है। पांचवी बात, removal of deficiency in services. अगर सर्विसेज के अंदर कोई कमी रह गई है तो उस कमी को दूर करने का भी निवारण किया जाता है। अब डेफिशिएंसी इन सर्विसेज क्या है, ये टॉपिक हमने पीछे वाली वीडियोस में डिस्कस कर लिया है।
छठी बात, डिसकंटिन्यू और of sorry discontinue of unfair restricted trade practice. कुछ अनुचित व्यापार व्यवहार होता है, गलत तरीके अपनाना, तो उसके ऊपर भी रोक लगाई जा सकती है। मान लो गैस का कनेक्शन लेते हुए सामने वालों ने आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा दी कि गैस का कनेक्शन लेने के साथ साथ गैस का चूल्हा लेना भी बहुत जरूरी है, कार लेने के साथ कार के इंश्योरेंस की पॉलिसी लेनी भी जरूरी है। अगर आपने कंप्लेन कर दी, कंप्लेन आपकी पूरी हो गई, समाधान मिल गया, तो कोर्ट क्या कर सकता है, इस प्रकार की अनफेयर या रिस्ट्रिक्टेड ट्रेड प्रैक्टिसेस पर भी रोक लगा सकती है। Stopping the sale of dangerous goods, कुछ प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जो हमारे लिए रिस्की होते हैं, डेंजर होते हैं हमारे लिए, यूज करना भी उनके लिए हमारे लिए खतरनाक होता है। तो कोर्ट ऐसा कह सकता है कि इन प्रोडक्ट को यूज करने पर रोक लगा दी जाए। हो सकता है कि इस प्रकार के प्रोडक्ट को मार्केट से ही विड्रॉल कर लिया जाए, कंपनी को ऑर्डर दे दे कि इस प्रकार के प्रोडक्ट आपने अब नहीं सेल करने, क्योंकि कंपनी अगर मार्केट में प्रोडक्ट रखती है तो कोई ना कोई तो खरीदेगा, तो कहीं ना कहीं से किसी का तो नुकसान होने ही वाला है। तो ये सारे बेनिफिट कंज्यूमर्स को मिलते रहते हैं। आठवां पॉइंट के बाद ninth point, payment of adequate cost. Last जो रेमेडी अवेलेबल है consumer के लिए, क्या करना होगा, trader should pay the adequate cost to the victim. कभी-कभी ऐसा होता है कि विक्टिम का कुछ पीड़ित पक्षकार का कुछ खर्चा भी लग जाता है, तो ट्रेडर क्या करेगा, उसको अतिरिक्त पैसे और भी पे करेगा। मान लो पचास हजार रुपए का प्रोडक्ट था, खराब निकला, कंपनी को बताया, कंपनी मानी नहीं, अब बंदा क्या करेगा, खर्चे करेगा अपने, कोर्ट में केस फाइल करेगा, उसके दस हजार रुपए का खर्चा और हो गया। अब कंपनी ने क्या करना है, पचास हजार तो पे करने ही है उसको, प्रोडक्ट तो रिप्लेस करके देगी ही, मान लो ये प्रोडक्ट के अंदर डिफेक्ट दूर करके देगी, पर उसका जो सामने वाले पर्सन का जो दस हजार का एक्स्ट्रा खर्चा हुआ है वो भी पे करना ही होगा। तो इस प्रकार के ऑर्डर कोर्ट दे सकती है। तो हमने यहाँ पर नाइन वो remedies पढ़ी हैं, वो सर्विसेज, वो बेनिफिट हमने पढ़े हैं जो एक consumer को मिलते हैं। या तो प्रोडक्ट के अंदर डिफेक्ट दूर होगा, रिप्लेस हो जाएगा, मनी रिफंड हो जाएगी, कोई नुकसान हुआ है तो उसको वो भी पैसा मिलेगा, सर्विसेज में डेफिशिएंसी रही है तो वो उसको दूर किया जाएगा या सर्विसेज दोबारा प्रोवाइड कराई जाएंगी, तो ऐसा हो सकता है। अनफेयर रिस्ट्रिक्टेड ट्रेड प्रैक्टिसेस पर रोक लगाई जा सकती है ताकि ऐसा प्रोडक्ट दोबारा ना सेल हो, ऐसा काम दोबारा ना हो, ऐसा गड़बड़ी फिर से कोई दोबारा रिपीट ना करे। डेंजरस प्रोडक्ट को सेल करने पर रोक लगाई जा सकती है। मार्केट से डेंजरस प्रोडक्ट रिमूव किए जा सकते हैं ताकि वो प्रोडक्ट दोबारा से किसी को सेल ना किया जा सके। एक्स्ट्रा कोई खर्चा अगर हुआ है किसी पर्सन का तो वो भी उसको रिफंड कराने के ऑर्डर कोर्ट दे सकती है। तो हमारा ये प्रोविजंस का टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर को और आगे कंटिन्यू करेंगे। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट टॉपिक में एक नए वीडियो में। तो यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।